लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में मतदाताओं को रिझाने में नेता इतने खो गए हैं कि उन्हें अंदाजा भी नहीं लग पा रहा कि वे क्या बोले जा रहे हैं। ऐसा ही एक वाकया ताजा madhya pradesh से सामने आया है, जहां बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे थे और उनकी जुबान फिसल गई और फिर क्या था, अर्थ का अनर्थ हो गया। देखिए MP news की इस खास रिपोर्ट में।
लोकसभा चुनाव की सियासी जंग जीतने के लिए राजनीतिक पार्टियों के नेता लगातार बयानबाजी कर रहे हैं और एक दूसरे पर हमला भी बोल रहे हैं। इस अनाप शनाप बयानबाजी के चलते कुछ नेताओं की जुबान भी फिसल रही है। अब madhya pradesh बीजेपी के अध्यक्ष राकेश सिंह को ही देख लीजिए। उन्होंने एक जनसभा को संबोधित करते हुए कुछ ऐसा बोल गए कि जिससे उनको आलोचना का शिकार होना पड़ रहा है। जरा आप भी सुनिए।
हिंदू आतंकवाद, अरे तुम क्या जानो कि भगवा कभी आतंकवाद नहीं होता, भगवा धारण करने वाला कभी आतंकवादी नहीं होता।
लाइट ठीक आ रही है, लाइट ठीक आ रही है, और तो नहीं हो रही है, डार्क तो नहीं हो रहा।
आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। और जब चुनाव का समय आता है तब कांग्रेस के नेता और ये दिग्विजय सिंह स्वयं जगह जगह पर इसी भगवा की शरण में माथा टेकते हुए दिखाई देते हैं।
दरअसल बीजेपी नेता राकेश सिंह कांग्रेस और madhya pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पर हमला बोल रहे थे और भगवा का बखान कर रहे थे, लेकिन उनकी जुबान फिसल गई और अर्थ का अनर्थ हो गया। उन्होंने एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा, भगवा कभी आतंकवाद नहीं होता, भगवा धारण करने वाला कभी भी आतंकवादी नहीं होता। आतंकवादी तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। उन्होंने आगे कहा कि जब चुनाव का समय आता है तब कांग्रेस के नेता और दिग्विजय सिंह जगह जगह भगवा की शरण में घुटने टेकते नजर आते हैं।
आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। हिंदू आतंकवाद, अरे तुम क्या जानो कि भगवा कभी आतंकवाद नहीं होता, भगवा धारण करने वाला कभी आतंकवादी नहीं होता।
लाइट ठीक आ रही है, लाइट ठीक आ रही है, और तो नहीं हो रही है, डार्क तो नहीं हो रहा।
आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। आतंकवाद तो त्याग, तपस्या और बलिदान का प्रतीक होता है। और जब चुनाव का समय आता है तब कांग्रेस के नेता और ये दिग्विजय सिंह स्वयं जगह जगह पर इसी भगवा की शरण में माथा टेकते हुए दिखाई देते हैं।
राकेश सिंह का यह बयान उस समय सामने आया जब बीजेपी ने मालेगांव बम धमाके की आरोपी साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को भोपाल से लोकसभा चुनाव का टिकट दिया है। बीजेपी ने साध्वी प्रज्ञा को कांग्रेस के दिग्गज नेता दिग्विजय के खिलाफ मैदान में उतारा है। इसको लेकर कांग्रेस बीजेपी को लेकर कटघरे में खड़ा कर रही है।
कुल मिलाकर नेताओं पर चुनावी प्रेशर साफ नजर आ रहा है। Bureau report, M P news, Bhopal.